मैं इनके साथ हॉस्पिटल में रही हूँ पूरा महीना। पूरा घर का जो एक जिम्मेवारी होती है वो पूरी इस पे आ गई।
अच्छा ये तब कौन सी क्लास में था मेरा पुत्र?
टेंथ में।
टेंथ में। अच्छा लोग अक्सर एक सवाल पूछते हैं। सवाल होता है, बेटा या बेटी? हमारे परिवारों में आज भी बहुत बड़ी तादाद में वो परिवार हैं जो आज भी जिस समय बच्चे, जिस समय घर में बच्चे का जन्म होता है, डॉक्टर से पहला सवाल ये पूछते हैं, बेटा या बेटी? और अगर डॉक्टर बेटी कहे तो थोड़े दुखी होते हैं, थोड़े परेशान होते हैं। और बेटा हो तो फ़ौरन खुशियाँ मनाना शुरू करते हैं। और फ़ौरन वो ख़बर जो है, आजकल तो फेसबुक है, फेसबुक के ज़रिए, व्हाट्सएप के ज़रिए, ट्विटर के ज़रिए पूरी दुनिया को वो ख़बर गाजे बाजे के साथ सुनाते हैं कि हमारे घर में बेटे का जन्म हुआ है। मैं आज एक शेर बच्ची के साथ और उस बच्ची के साथ हूँ जिसके पिता बीमार हुए। तो मुझे परिवार के लोग ये बताते हैं कि ये बच्चा है जिस बच्चे ने अपने पिता की सेवा की, जिस बच्चे ने सिर्फ पिता की सेवा ही नहीं की बल्कि उसके साथ साथ में पूरा घर चलाया। पिता बीमार थे, उनके लिए बेड से उतरना, बेड पे बैठना, हिलना, उन मूवमेंट करना बहुत मुश्किल था। मुझे परिवार के लोग बताते हैं कि इसी शेर बच्चे ने वो सारे काम किए। माता जब पिता के साथ हॉस्पिटल में थी और लगभग एक महीना उन्हें हॉस्पिटल में रहना पड़ा, तो आप यकीन नहीं करेंगे, इसी मासूम बच्चे ने पूरा घर चलाया। और इसकी गवाह इनकी दादी हैं। उनसे मैंने बात की तो उन्होंने मुझे बताया कि घर का सारा काम यही बच्ची करती थी, करती थी। इनकी दादी ने मुझे ये भी बताया कि मेरे बाजू में लगी है, मैं काम नहीं कर सकती हूँ। तो पिता जब हॉस्पिटल में थे तो इनकी माताजी जो हैं वो भी हॉस्पिटल में हुआ होती थी, तो पीछे सारे घर की देखरेख यही बच्ची करती थी। और सिर्फ इतना ही नहीं, एट्थ क्लास में जिस बच्ची ने नब्बे फीसदी से ज़्यादा नंबर लिए, टेंथ में, क्योंकि हम आंकते हैं काबिलियत को कि आपके नंबर कितने हैं, हालांकि मेरा ये मानना है कि नंबरों की बुनियाद पर आप किसी की काबिलियत को नहीं आंक सकते। इस बच्ची की सबसे बड़ी काबिलियत ये है कि इसने जहां एक तरफ से एक तरफ अपनी माता को ये महसूस ही नहीं कर-, करने दिया कि आप घर में नहीं हैं, वहीं पर दूसरी तरफ इसने अपने पिता को ये महसूस नहीं करने दिया कि आपका बेटा नहीं है जो आपको उठाए बिठाए, मैं हूं यहाँ पे। और एक बात बहुत अच्छी लगी, लोग अक्सर कहते हैं ये मेरा, मेरी बेटी नहीं बेटा है। मैं कहता हूं ये मत कहिए, ये कहिए ये मेरी बेटी है और ये मेरी बेटी ही है।
और वाकई इस बच्ची ने जिस तरीके से अपने पिता अर्जुन दास का साथ दिया, जिस तरीके से अपने परिवार के साथ ये खड़ी रही है, जिस तरीके से इसने पूरे परिवार का ख्याल रखा है, आप यकीन नहीं मानेंगे, ये बच्ची आज एलेवेंथ क्लास में है। एलेवेंथ क्लास में है। नौवीं नौवीं से इस बच्ची ने अपने घर का कामकाज करना शुरू किया। पिछले एक साल से लगातार ये बच्ची अपने घर और अपने परिवार के साथ लगी हुई है। इसी उम्र में आपने बच्चों को खेलते कूदते देखा होगा। इस उम्र में बच्चों को नहीं मालूम होता कि हमारे घर में कौन बीमार है, किसको क्या तकलीफ है, किसे क्या परेशानी है, कौन डॉक्टर के पास जा रहा है, कौन डॉक्टर के पास से होकर आया है। ये सब चीज़ें आजकल के घरों में बच्चों को मालूम नहीं होती हैं, पर इस बच्ची को अपने परिवार का सब कुछ पता है। इस बच्ची ने अपने पिता की सेवा की, इस बच्ची ने अपनी माँ का हाथ बटाया, इस बच्ची ने अपनी माँ का हौसला बढ़ाया। और आज जब मैं इससे बात करने के लिए आया तो बातचीत करते करते मन के अंदर से ये आवाज़ आई कि आज वाकई किसी बड़े बहादुर और बहुत शक्तिशाली इंसान से मेरी मुलाकात हुई है। बड़े संयम के साथ, बड़ी शांति के साथ इस बच्चे ने तमाम बातें कही। बोलती थोड़ा कम है, लेकिन जितना बोला वो उसमें बहुत ताकत थी, बहुत हिम्मत थी। थोड़े, थोड़ी ही देर में इस बच्ची ने यह महसूस करवाया कि हम जो परिवारों में जो हमारे सोच है बेटी को लेकर, परिवारों में जो हमारे सोच है बेटे को लेकर, उसको बदलने की ज़रूरत है। बेटियां जो कर सकती हैं, बेटियां जो करती हैं, वो बेटों के लिए मुमकिन नहीं। आज भी आप परिवारों में ये सुनते हैं कि हम, हमारी सबसे वफादार तो बेटी है, हमारी सबसे वफादार तो बेटी है। ये अक्सर आप घरों में सुनने को मिलता है। मगर इस बच्ची की हिम्मत और बहादुरी को देखकर दिल किया कि इसको सलाम करें और इस बच्ची को आप तक पहुंचाएं, ताकि आपको भी ये पता चले कि हमारे समाज में हमको ये सोचने की ज़रूरत है अब कि हमारी बेटियां सब कुछ कर सकती हैं और हमें अब ये कहने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरी बेटी नहीं, ये मेरा बेटा है, ये मेरी बेटी है और बेटी ही है।